नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। कल वाली सीरीज को अपने कंटिन्यू करेंगे। कल अपने पढ़ रहे थे महिलाओं से संबंधित योजनाएं, जो योजनाएं बच गई थी उन, उनको आगे आज पढ़ेंगे और फिर आगे शुरू करेंगे बच्चों से संबंधित राज्य सरकार की योजनाएं। तो कल हमने लास्ट कौन सी योजना पढ़ी थी? जननी सुरक्षा योजना पढ़ी थी, जिसके अंदर क्या होगा कि एक जननी एक्सप्रेस जो थी वो लाई गई थी, भेजी जाएगी प्रसूता के घर पे ताकि वो उसकी सुरक्षित डिलीवरी हो पाए, और 104 उसका टोल फ्री नंबर था। लास्ट हमने ये पढ़ लिया था। तो आज हम शुरू करते हैं नेक्स्ट अपनी महिला शिक्षण विहार। इसमें क्या होगा, 15 वर्ष तक की बालिकाएं, विधवा, परित्यक्ता और जो आदिवासी महिलाएं हैं उनमें टेंथ तक के आवासीय विद्यालय उनके लिए खोले जा रहे हैं। कहाँ पे? झालावाड़ में खोले गए हैं। किस किस के लिए खोले गए हैं? 15 से 30 वर्ष, यानी कि जो बचपन में पढ़ाई नहीं कर पाई है किसी कारणवश और वो आगे अपनी स्टडी करना चाहती है उनके लिए 15 से 30 वर्ष तक की तक की बालिकाओं, विधवा, परित्यक्ता, परित्यक्ता आदिवासी महिलाएं, आदिवासी महिलाओं के लिए, आदिवासी महिलाओं के लिए क्या खोले जा रहे हैं? टेंथ तक के महिलाओं के लिए टेंथ तक के आवासीय विद्यालय तक के आवासीय विद्यालय, आवासीय विद्यालय खोले कहाँ जा रहे हैं? झालावाड़ में। कहाँ खोले जा रहे हैं? झालावाड़ में। समझ आ गया? जो किसी कारणवश अपनी पढ़ाई नहीं कर पाई है वो महिलाएं आगे पढ़ना चाहती है, 15 से 30 वर्ष तक की बालिकाएं हो गई, विधवा हो गई, परित्यक्ता हो गई, जो आदिवासी महिलाएं हैं उनके लिए ये शिक्षण विहार है, महिला शिक्षण विहार खोले जा रहे हैं। कहाँ पर खोले जा रहे हैं? झालावाड़ में खोले जा रहे हैं। अब अपने बात कर लेते हैं अगली योजना, विधवा परित्यक्ता मुख्यमंत्री संबल योजना। यानी विधवा या परित्यक्ता जो पढ़ना चाह रही हैं उनके लिए ये योजना शुरू की गई। इसमें दो योजनाएं, एक बीएड वालों के लिए और एक 2 साल के डिप्लोमा जो कर रहे हैं उनके लिए। तो मैंने दोनों को कंपाइल करके एक साथ ही लिखवा दिया है। तो इसमें क्या होगा, पहली वाली योजना क्या है, बीएड वालों के लिए। बीएड वाले जो बच्चे हैं उनको सत्रह हजार आठ सौ अस्सी रुपए जो रिफंड किए जाएंगे उनकी फीस में, जो फीस भराएंगे उसमें से सत्रह हजार आठ सौ रुपए उनको रिफंड कर दिए जाएंगे। दूसरा है कि जो दो साल का डिप्लोमा कर रही है महिला, जो विधवा या परित्यक्ता है, वो दो साल का डिप्लोमा कर रही है निजी शिक्षण संस्थान से, तो उनको दो साल तक नौ हजार रुपए पर ईयर दिए जाएंगे। दोनों योजनाएं, बस दोनों में अंतर कितना है, एक बीएड वालों के लिए और एक दो साल के डिप्लोमा वालों के लिए। दो योजनाएं हैं ये, दोनों के दो पॉइंट लिखवा देती हूँ, अगर आपको अलग अलग पूछा जाए तो अलग अलग आप बता दीजिएगा। पहली कौन सी है, बीएड के लिए, बीएड करने वाली महिलाओं के लिए, और महिलाएं कौन सी, विधवा या परित्यक्ता महिलाओं को सत्रह हजार आठ सौ अस्सी रुपए फीस में से रिफंड कर दिए जाएंगे, में से रिफंड रिफंड कर दिए जाएंगे, रिफंड करेंगे उनको। और अगली कौन सी है, दो वर्ष का डिप्लोमा करने वाली, दो वर्ष का डिप्लोमा करने वाली, एक जगह होगी तो आपको याद करने में आसानी रहेगी। दो वर्ष का डिप्लोमा निजी संस्थान से दो वर्ष का डिप्लोमा करने वाली संस्थान से दो वर्ष का डिप्लोमा करने वाली महिलाओं को, डिप्लोमा करने वाली महिलाओं को कितने पैसे दिए जाएंगे, नौ हजार रुपए वार्षिक, नौ हजार रुपए वार्षिक। दो साल आपको अलग से लिखा देती हूँ ताकि आपके दो वर्ष तक, कब तक दिए जाएंगे, दो वर्ष तक, ठीक है। पहला बीएड वालों को, दूसरा किसको, जो निजी शिक्षण संस्थान से डिप्लोमा करेगी महिलाएं उनको, <coughs> उनमें कितना, सत्रह हजार आठ सौ अस्सी रुपए फीस, फीस में से उनको रिफंड कर दिए जाएंगे और उसमें नौ हजार रुपए वार्षिक उनको दिए जाएंगे। अगली माँ बाड़ी केंद्र। माँ बाड़ी केंद्र क्या है कि इसमें ढाई सौ तक के माँ बाड़ी केंद्र खोले जाएंगे। ढाई सौ माँ बाड़ी केंद्र खोले जाएंगे, खोले जाएंगे। किस लिए खोले जाएंगे? ये खोले जाएंगे उस जनजातीय जो क्षेत्र है वहां पर शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए। इनका उद्देश्य क्या है? जनजातीय क्षेत्र में शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए, जनजातीय क्षेत्र में, जनजातीय क्षेत्र में शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए, शिक्षा को बढ़ावा देने हेतु। क्या है? माँ बाड़ी केंद्र कितने खोले जा रहे हैं? ढाई सौ खोले जा रहे हैं। किस लिए खोले जा रहे हैं? जनजातीय क्षेत्रों में शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए। ये इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है, तो इसको आप याद रखिएगा। माँ बाड़ी केंद्र जनजातीय क्षेत्रों में शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए ढाई सौ खोले जा रहे हैं। अगला है हमारा, अब बात कर लेते हैं बजट स्पेशल, क्योंकि बजट में से हर बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इस बार महिलाओं के लिए बजट में क्या स्पेशल है, इस बार कौन कौन से अनाउंसमेंट की गई है इस बार के बजट में। तो सबसे पहले जो है वो है Indira Gandhi working women hostel, यानी वर्किंग जो वुमेन है वो शहर में मान लीजिए रहती है, तो उनके रहने के लिए जैसे पीजी होता है उसी तरीके से वर्किंग वुमेन हॉस्टल खोले गए हैं सरकार की तरफ से। तो संभाग मुख्यालय पर कितने खोले गए हैं? सौ खोले गए हैं। और जिला मुख्यालय पर कितने खोले गए हैं? पचास खोले गए हैं। ठीक है, क्या खोले गए हैं? Indira Gandhi working women hostel इस बार के बजट में है ये। अगली है प्रियदर्शनी डे केयर सेंटर। आपने एक योजना का नाम सुना, सुना होगा, नेशनल क्रेच सेंटर जो होते हैं बच्चों को रखने के लिए, यानी किसके लिए है? शिशुओं की देखभाल के लिए। किस लिए है? शिशुओं की देखभाल हेतु। नेशनल क्रेच सेंटर वाली जो योजना उसमें भी यही होता है। और ये कौन सी है? ये राज्य की है, शिशुओं की देखभाल के लिए। अगली फर्स्ट कौन सा हो गया? Indira Gandhi working women hostel. Second कौन सा हो गया? Priyadarshini day care centre. अगली हमारी कौन सी योजना है? Women special bus service. Women special bus service में क्या है कि जो औद्योगिक क्षेत्र है या जहां पर महिलाएं काम कर रही है या फिर उनका जो ऑफिशियल क्लस्टर है जहां पर वो काम कर रही है, तो उनके घर से उनको ऑफिस तक और ऑफिस से घर तक लाने के लिए एक स्पेशल बस शुरू की गई है। इस बार के बजट में इसकी घोषणा की गई कि ऐसी बस शुरू की जाएगी जो उनको ऑफिस से घर और घर से ऑफिस तक ड्रॉप कर पाए। तो उसके लिए कौन सी है? वुमेन स्पेशल बस सर्विस। कहाँ से? उनका जो घर है अपने घर से औद्योगिक क्षेत्र या फिर बोल सकते हो आप ऑफिशियल उनका जो क्लस्टर है।
उनके लिए योजना शुरू की गई है, ठीक है। वुमेन स्पेशल बस सर्विस, इसी में एक पॉइंट डाल के और लिखिए अगली, उसमें क्या है, महिलाओं का जो किराया था वो रोडवेज बस में कितना था पहले, तीस परसेंट माफ होता था, उसे बढ़ाकर पचास परसेंट कर दिया गया है और वो योजना तो लागू भी हो गई है जो किराए वाली है। क्या है, महिलाओं का, का रोडवेज, रोडवेज बस में किराया, बस में किराया तीस प्रतिशत रोडवेज किराए में छूट को, को तीस प्रतिशत से बढ़ाकर, तीस प्रतिशत से बढ़ाकर पचास प्रतिशत कर दिया गया है। कितना कर दिया गया है, पचास प्रतिशत कर दिया गया है, पचास प्रतिशत कर दिया गया है। और ये योजना लागू कब से हो गई है, तेईस जून दो हज़ार तेईस से ये लागू हो गई है, यानी बाईस जून रात बारह बजे इसको लागू कर दिया था, यानी तेईस जून से ये शुरू हो गई है। अगली हमारी योजना है महिलाओं से संबंधित योजनाएं यहाँ पे समाप्त हो जाती हैं। अगली हम बात करेंगे बच्चों से संबंधित जो राज्य सरकार की योजनाएं हैं उनके बारे में। तो चलिए अगली योजना हम शुरू कर लेते हैं, पालनहार योजना। पालनहार योजना क्या होती है, कोई भी अनाथ बच्चा है या फिर लावारिस बच्चा है या फिर जिनके माता पिता जेल में है, उनको जो पाल रहा है उसे बोला जाता है पालनहार। और उसी पालनहार को प्रोत्साहित करने के लिए राज्य सरकार ये योजना लेके, ये कौन सी पालनहार योजना। इस योजना में होगा क्या कि जैसे जीरो से छह वर्ष तक के बच्चे हैं, यानी और वो जो आंगनवाड़ी जा रहे हैं, तो एक है अनाथ और दूसरे कौन से हैं कि जिनके माता पिता या तो वहां पे जेल में है या फिर गुम है, यानी खोए हुए हैं, जिनके जो लावारिस बच्चे हैं। तो अनाथ होने की स्थिति में उनको दिए जाएंगे पंद्रह सौ रुपए एक बच्चे के लिए। बच्चे को नहीं दिए जाएंगे, किसको दिए जाएंगे, जो उनका पालनहार है उसे दिए जाएंगे पंद्रह सौ रुपए। और बच-, और जो अनाथ के लिए पंद्रह सौ रुपए, यानी जिनके माता पिता का डेथ सर्टिफिकेट है उनको पंद्रह सौ रुपए, और जो अन्य है यानी लावारिस है या फिर जिनके माता पिता जेल में है उनको दिए जाएंगे, उनके लिए दिए जाएंगे साढ़े सात सौ रुपए। और जब वो बच्चे बड़े हो जाएंगे यानी छह से अठारह वर्ष तक की आयु में, तो कितने दिए जाएंगे, अनाथ वालों के लिए पच्चीस सौ रुपए और जो अन्य हैं उनके लिए दिए जाएंगे पंद्रह सौ रुपए। तो चलिए इसको लिख लेते हैं हम एक एक करके। सबसे पहले हम लिख लेते हैं कि पालनहार क्या होता है। अनाथ, लावारिस या फिर जिनके माता पिता जेल में हैं।
ऐसे बच्चे जो अनाथ हैं, लावारिस हैं या फिर जिनके माता पिता जेल में हैं, माता पिता जेल में हैं, उनको पालने वाले को उनको पालने वाले को क्या कहा जाता है? पालनहार, पालनहार कहा जाता है, पालनहार कहा जाता है। और उन्हीं को प्रोत्साहित करने के लिए राज्य सरकार ये योजना लेके आई है। तो इसमें दो चीजें हैं, एक तो जीरो से छह वर्ष तक, छह वर्ष तक के बच्चे, जीरो से छह वर्ष तक के बच्चे, कौन कौन से ऑप्शन है इसमें? एक तो अनाथ हो और दूसरा अन्य। अपने इन दोनों को मिला के लिख देते हैं अन्य, क्योंकि ऊपर आपको लिखा दिया गया है। तो इनको कितने दिए जाएंगे? पंद्रह सौ रुपये प्रति माह मासिक दिए जाएंगे, और इनको दिए जाएंगे साढ़े सात सौ रुपये मासिक। ठीक है, जीरो से छह वर्ष तक। और ये आंगनवाड़ी जाते हो, क्योंकि जब दो या तीन साल का बच्चा होता है उसे आंगनवाड़ी भेजा जाता है, आंगनवाड़ी जाते हो, यानी उनकी शिक्षा जो है वो कम नहीं होनी चाहिए, आंगनबाड़ी जाते हों, शिक्षा के स्तर में गिरावट नहीं आनी चाहिए। पहला क्या ऑप्शन है? जीरो छह वर्ष तक की आयु के बच्चों के लिए। और अगला हम देख लेते हैं छह से अठारह वर्ष तक के बच्चे, इसमें भी दो हैं, कौन सा? अनाथ और अन्य। ये याद रखिएगा, ये जो पैसे हैं वो बच्चों को नहीं दिए जाते, उनका जो पालनहार होता है उसे दिए जाते हैं। अन्य को कितने दिए जाते हैं? पंद्रह सौ रुपये मासिक, और अनाथ को कितने दिए जाते हैं? पच्चीस सौ रुपये मासिक। ठीक है, अच्छा समझ में आ गई पालनहार योजना क्या है। जो जिन अनाथ बच्चे हैं, लावारिस बच्चे हैं, जिनके माता पिता जेल में हैं, उनको पालने वाले को पालनहार कहा जाता है और उसको प्रोत्साहित करने के लिए योजना चलाई गई है, उसको आर्थिक सहायता दी जाती है राज्य सरकार के द्वारा। तो अगली हमारी योजना है।
मुख्यमंत्री हुनर विकास योजना। मुख्यमंत्री हुनर विकास योजना क्या है कि बाल सुधार गृह या फिर पालनहार के द्वारा जो बच्चे पाले जा रहे हैं, या तो बाल सुधार गृह में पल रहे हैं, यानी जो बच्चे कम उम्र में क्राइम कर देते हैं उनको बाल सुधार गृह में डाला जाता है, तो वो बच्चे और दूसरे जो पालनहार के द्वारा पाले जा रहे हैं यानी अनाथ लावारिस और जिनके माता पिता जेल में हैं, वो बच्चों को उनकी उच्च शिक्षा, तकनीकी शिक्षा और औद्योगिक शिक्षा देने के लिए ये योजना चलाई जा रही है। कौन से? मुख्यमंत्री हुनर विकास, यानी उनके अंदर हुनर जो है वो बनाया जाएगा ताकि वो अपना जीवन यापन अच्छे से कर पाए। किस किस के लिए योजना है? बाल सुधार गृह, बाल सुधार गृह व पालनहार वाले बच्चों में बच्चों की उच्च शिक्षा, उच्च शिक्षा, तकनीकी या फिर वो कोई टेक्निकल नॉलेज लेना चाहते हो, तकनीकी शिक्षा या फिर व्यावसायिक शिक्षा, वो कोई व्यवसाय सीखना चाहते हो, शिक्षा को बढ़ावा देने हेतु, शिक्षा को बढ़ावा देने हेतु ये योजना चलाई जा रही है। ठीक है, समझ आ गया अच्छे से क्या है मुख्यमंत्री हुनर विकास, यानी उनमें हुनर पैदा किया जाएगा ताकि वो अपना जीवन यापन कर पाए। कौन कौन से बच्चे? बाल सुधार गृह के बच्चे और पालनहार में जो बच्चे पल रहे हैं, पालनहार जिनको पाल रहे हैं वो वाले बच्चे उच्च शिक्षा या फिर तकनीकी शिक्षा या फिर कोई व्यवसाय सीखना चाहते हैं तो उनकी सहायता की जाएगी इस कार्यक्रम के माध्यम से। अगली है हमारी मुख्यमंत्री कोरोना सहायता योजना। कोरोना सहायता योजना, कोरोना सहायता योजना। इस योजना के अंतर्गत क्या है कि जो कोरोना में जिनके माता पिता की डेथ हो गई है, हो सकता है वो अनाथ ही हो गए हो या फिर हो सकता है माता या पिता में से एक की डेथ हो गई है, तो उस स्थिति में उनकी जो सहायता करी जाती है वो इस योजना के अंतर्गत की जाती है। तो इसकी शुरुआत कब की गई थी? इसकी शुरुआत की गई थी 25 जून, जो तारीखें महत्वपूर्ण है वही आपको लिखाई जा रही है और ये तारीखें आपको याद रखनी है, 25 जून 2021 को। ठीक है, 25 जून 2021 को ये शुरुआत की गई थी। तो अब इस, इसमें स्थितियां बनती हैं दो, कौन कौन सी? एक तो अनाथ बच्चे हैं।
एक तो कौन से बच्चे हैं? अनाथ बच्चे हैं, और एक वो बच्चे जिनके पिता की मृत्यु हो गई है, पिता की मृत्यु हो गई है, ठीक है। तो अनाथ जो, जो बच्चे हैं, अनाथ जो बच्चे हैं उनकी एक लाख रुपए की तो तात्कालिक सहायता की जाएगी, तात्कालिक सहायता यानी कि उसी वक्त तात्कालिक सहायता कितनी? एक लाख, एक लाख रुपए। इसके अलावा उनको 18 वर्ष तक की आयु जब तक वो प्राप्त करते हैं तब तक 18 वर्ष की आयु तक, वर्ष की आयु तक पच्चीस सौ रुपए प्रति माह, पच्चीस सौ रुपए प्रति माह प्लस दो हजार रुपए, प्लस में दो हजार रुपए उनको अन्य खर्चों के लिए दो हजार रुपए ये दिए जाएंगे वार्षिक। पच्चीस सौ रुपए जो दिए जा रहे हैं वो दिए जा रहे हैं मासिक, और ये दो हजार रुपए जो है वो दिए जाएंगे वार्षिक अतिरिक्त। इसके अलावा जब वो अठारह वर्ष की आयु पूर्ण कर लेगा, यानी अनाथ वाले में अपने लिख रहे हैं अठारह वर्ष तक की आयु पूर्ण करने के बाद, आयु पूर्ण करने के बाद, पूर्ण करने के बाद वो क्या दिया जाएगा? पांच लाख रुपए की सहायता दी जाएगी। बाद पांच लाख रुपए की सहायता, पांच लाख रुपए सहायता दी जाएगी। इसके अलावा, इसके अलावा क्या है कि उन्हें जो सरकार इस बार का जो 2023-24 का जो बजट आया है उसमें एक चीज नई डाली गई कि उन्हें सरकारी नौकरी भी दी जाएगी। इसीलिए ये योजना इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि जिनमें इस बार नया कुछ किया गया है तो वो योजना इस बार के पेपर जो होंगे उनके लिए इंपॉर्टेंट है। तो सरकारी नौकरी दी जाएगी, सरकारी नौकरी, सरकारी नौकरी। और ये घोषणा कब की गई है? बजट 2023 और 24 में। इसको आप इंपॉर्टेंट मार्क कर लें क्योंकि ये इसी बार चेंजमेंट किया गया है तो हो सकता है आपके लिए ये आपके पेपर में पूछ लिया जाए, ठीक है। अगला है 18 वर्ष तक की आयु पूर्ण करने। इसके अलावा जो डीबीटी वाउचर योजना होती है, डीबीटी वाउचर योजना, अंबेडकर डीबीटी वाउचर योजना, अंबेडकर डीबीटी वाउचर योजना।
उसमें भी इनको प्राथमिकता दी जाएगी, योजना में प्राथमिकता। कौन कौन सी चीजें देखी हमने? एक लाख रुपए की तात्कालिक सहायता, इसके अलावा 18 वर्ष तक की आयु के लिए उनको पच्चीस सौ रुपए प्रति माह और दो हजार रुपए उनको वार्षिक दिए जाएंगे अतिरिक्त खर्चों के लिए। जब 18 वर्ष की आयु पूर्ण कर लेंगे तब उनको क्या होगा कि पांच लाख रुपए दिए जाएंगे। इसके अलावा सरकारी नौकरी में सरकारी नौकरी उन्हें दी जाएगी जो इस बार के बजट 2023-24 में घोषणा की गई है। इसके अलावा जो डीबीटी वाउचर योजना है उसमें भी उन्हें प्राथमिकता दी जाएगी। एक चीज और, जो ट्वेल्थ तक की जो शिक्षा है वो उनकी मुफ्त होगी, ट्वेल्थ तक की शिक्षा मुफ्त होगी, शिक्षा मुफ्त। सारा समझ में आ गया अनाथ बच्चे के लिए क्या क्या है। अब बात कर लेते हैं अपने एक और जो है पिता की मृत्यु, यानी जिनके पिता की मृत्यु हो गई है उनको, तो एक चीज तो सेम ही है, तात्कालिक एक लाख रुपए की तात्कालिक सहायता, तात्कालिक सहायता, तात्कालिक सहायता एक लाख रुपए की। इसके अलावा जो जिनके पिता की मृत्यु हुई है उनकी माता तो जीवित है, तो उनकी जो माता है उनको विधवा पेंशन दी जाएगी, कितनी? पंद्रह सौ रुपए, विधवा पेंशन पंद्रह सौ रुपए प्रति माह, और बच्चे को हजार रुपए, हजार रुपए प्रति माह। आगे वाली जो चीजें हैं, 18 वर्ष की उम्र पर 5 लाख रुपए मुफ्त शिक्षा है, सरकारी नौकरी, वो किनके लिए? जो बच्चे अनाथ हुए हैं और जिनके पिता की मृत्यु हुई उनकी तात्कालिक रूप से एक, एक लाख रुपए के उनकी सहायता कर दी जाएगी। और विधवा पेंशन उनकी लाइफ लॉन्ग चलने वाली है, 15 वर्ष तक की जो है, सॉरी पंद्रह सौ रुपए प्रति माह, और बच्चे के जो है 18 वर्ष की आयु तक हजार रुपए। ठीक है, अगली हमारी योजना है, इनको भी वो दो हजार रुपए अतिरिक्त वाली तो मिलेगी, दो हजार रुपए अतिरिक्त वार्षिक, दो हजार रुपए वार्षिक अतिरिक्त, नहीं एडिशनल खर्चों के। ठीक है, अगली हमारी योजना है मिड डे मील योजना। मिड डे मील योजना क्या है? ये जो कक्षा एक से आठ तक के बच्चे हैं उनको स्कूल में जो इंटरवल में जो खाना खिलाया जाता है वो मिड डे मील योजना के अंतर्गत आता है। इसमें ये किस किस को लाभ मिलता है? वो फर्स्ट टू एट्थ तो मिलता है, लेकिन स्कूल कौन कौन सी? तो सरकारी स्कूल, जो सरकारी सहायता पर जो स्कूल चल रही है वो, या फिर जो मदरसे हैं वो, या इसके अलावा कौन सी हो गई जो विशेष जो आ, क्या बोलते हैं उनको, विशेष प्रशिक्षण केंद्र। विशेष प्रशिक्षण केंद्र जो है कौन कौन से? सरकारी स्कूल, सरकारी सहायता पर चलने वाले स्कूल, विशेष प्रशिक्षण केंद्र और मदरसे, उन उनको ये सहायता दी जाती है। तो फर्स्ट टू एट्थ तो जो है उनको दिया जाता है सौ ग्राम जो है वो गेहूं या फिर जो चावल है वो दिया जाता है। इसमें साढ़े चार सौ कैलोरी और बारह ग्राम प्रोटीन। और जो सिक्स्थ टू एट्थ के बच्चे हैं उनको दिया जाता है डेढ़ सौ ग्राम चावल या फिर आटा, गेहूं में तो चावल या फिर गेहूं में से जो भी है उनसे बना बनी हुई सामग्री, तो उनमें की कितना दिया जाता है? साढ़े सात सौ कैलोरी होती है और बीस ग्राम प्रोटीन होता है। इसमें टर्म आती है बहुत जिसमें वो बोला जाता है उत्सव भोज या फिर तिथि भोज। उत्सव भोज क्या है? उत्सव भोज या तिथि भोज क्या है कि कोई भी व्यक्ति है वो अपने विशेष दिवस को इन बच्चों के साथ मनाना चाहता है। इन बच्चों के साथ कैसे मना सकता है? उनको एक टाइम का, जैसे दोपहर में जो खाना बन रहा है उसका पूरे के पैसे दे सकता है, या फिर हो सकता है कि कच्चे माल के लिए पैसे दे दे, या फिर ऐसा हो सकता है कि वो उनको मिठाइयाँ बांट दे। तो इस तरीके से वो अपना विश, जो उनका स्पेशल डे है उसे वो सेलिब्रेट कर सकते हैं। जैसे बर्थडे हो गया, किसी का एनिवर्सरी हो गया, इस टाइप के जो उत्सव है वो इन बच्चों के साथ मना सकते हैं, उसे बोला गया उत्सव भोज या फिर तिथि भोज। ठीक है, तो बात कर लेते हैं किस किस के लिए ये कक्षा एक से आठ तक, आठ तक के बच्चों के। अगली बात कर लेते हैं, है कौन कौन से स्कूल? सरकारी स्कूल के लिए, सरकारी स्कूल या फिर मदरसे या फिर विशेष प्रशिक्षण केंद्र, विशेष प्रशिक्षण केंद्र या फिर सरकारी सहायता पर चलने वाले स्कूल, सरकारी सहायता पर चलने वाले स्कूल पर चलने वाले कौन कौन से हो गए? सरकारी स्कूल हो गए, सरकारी सहायता पर चलने वाले स्कूल हो गए, विशेष प्रशिक्षण केंद्र हो गए और मदरसे हो गए। तो अब बात कर लेते हैं एक से कक्षा एक से पांच तक क्या दिया जाता है?
सौ ग्राम गेहूं या चावल, गेहूं या चावल, और उसमें होगा क्या, साढ़े चार सौ कैलोरी, गेहूं या चावल और प्लस में बारह ग्राम प्रोटीन, ठीक है। और कैलोरीज में अगर काउंट करें तो साढ़े चार सौ कैलोरी। और अगर कक्षा एक से अगले पेज पर क्या पाँच से आठ, तो छः से आठ, छः से आठ तक, इसमें क्या है, डेढ़ सौ ग्राम गेहूं या चावल, गेहूं या चावल, और कैलोरीज में अगर प्लस में भैया देखना प्लस गेहूं या चावल डेढ़ सौ ग्राम गेहूं चावल प्लस बीस ग्राम प्रोटीन। ये क्वांटिटी आपसे पूछी जा सकती है, पूछने के चांसेस हैं कम, लेकिन पूछे जा सकते हैं। डेढ़ सौ ग्राम प्रोटीन, और अगर कैलोरी काउंट करें तो साढ़े सात सौ कैलोरी, ठीक है। कौन कौन से हैं, फर्स्ट टू फिफ्थ, और ये कौन से थे, सिक्स टू एट्थ। अब ये संचालित किसके द्वारा हो रही है, संचालन किसके द्वारा हो रहा है इसका, शिक्षा मंत्रालय, ये याद रखना, ये पूछ लिया जाता है, शिक्षा मंत्रालय के द्वारा इसको संचालित किया जा रहा है। उत्सव भोज या तिथि भोज क्या है, उत्सव भोज या तिथि भोज तो हम साधारण शब्दों में लिखें तो क्या है, यदि कोई व्यक्ति, क्या लिखेंगे, यदि कोई व्यक्ति अपना विशेष दिवस, अपना विशेष दिवस जैसे जन्मदिन हो गया, इस तरीके से विशेष दिवस स्कूल में एक दिन का, एक दिन का कच्चा माल, कच्चा माल या फिर पूरा भोजन या फिर मिठाइयाँ, मिठाइयाँ देकर, मिठाइयाँ देकर मनाना चाहे तो, मनाता है तो तिथि भोज कहा जाता है। तिथि भोज, ये तो ऊपर लिखा हुआ है, मनाता है तो उसे क्या कहा जाता है, तिथि भोज कहा जाता है। यानी वो हो सकता है वो कच्चा माल दे दे, हो सकता है वो एक दिन के पूरे खाने का बंदोबस्त कर दे, या हो सकता है वो मिठाई बांट दे उन बच्चों में, तो उसे बोला जाता है तिथि भोज। अगली हमारी योजना कौन सी है? मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना। ये पिछले दिनों बहुत ज्यादा चर्चा में रही थी क्योंकि अभी 2022 में शुरू की गई है। इसमें क्या था कि बच्चों को दूध दिया जा रहा था कक्षा एक से आठवीं तक, एक से पांच तक क्वांटिटी अलग रहती है, डेढ़ सौ एम एल रहती है, और छह से आठ तक दो सौ एम एल दूध दिया जाता है। डेढ़ सौ एम एल पंद्रह ग्राम मिल्क पाउडर से और जो दो सौ ग्राम है वो बीस ग्राम मिल्क पाउडर से दिया जाता है। तो ये जो शुरू की गई थी जब उनतीस नवंबर दो हज़ार बाईस को, उस समय इसमें सिर्फ मंगलवार और शुक्रवार को दो दिन ही दूध दिया जाना दिया जाता था। और अब जो है दो हज़ार बाईस, तेईस और चौबीस का जो बजट आया है, दो हज़ार तेईस चौबीस के बजट में इसमें चेंजमेंट किया गया है कि ये अब जो दूध है वो प्रतिदिन दिया जाएगा बच्चों को। पहले क्या था, सिर्फ मंगलवार और शुक्रवार को था, लेकिन वर्तमान समय में ये प्रत्येक दिन दिया जाएगा, ये ऐसी घोषणा बजट में की गई है मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना में, उनके पोषण स्तर में सुधार लाने के लिए। तो बात कर लेते हैं शुरुआत कब हुई है, उनतीस नवंबर, उनतीस नवंबर दो हजार बाईस को। इसमें दिया क्या जाएगा, कक्षा एक से पाँच तक, फिर ऐसे कर लेते प्रतिदिन, प्रतिदिन सरकारी स्कूल, वही सब चीज़ें जो अपने मिड डे मील में लिखी थी, सरकारी स्कूल, मदरसे, मदरसे, विशेष प्रशिक्षण केंद्र, विशेष प्रशिक्षण केंद्र और सरकारी सहायता पर चलने वाली स्कूल, सरकारी सहायता पर चलने वाले स्कूल, चलने वाले स्कूल में प्रतिदिन दिन दूध बच्चों को दूध उपलब्ध करवाया जाएगा, बच्चों को दूध उपलब्ध करवाया जाएगा, उपलब्ध करवाया जाएगा, उपलब्ध करवाया जाएगा। अब बात कर लेते हैं कौन से बच्चों को कितना उपलब्ध करवाया जाएगा। कक्षा एक से पाँच तक, कक्षा एक से पाँच तक कितने हैं? Hundred M L, sorry one fifty M L, डेढ़ सौ एम एल और किससे? पंद्रह ग्राम मिल्क पाउडर से, तो पाउडर से ये दूध बनाया जाएगा। कितना? डेढ़ सौ एम एल। और कक्षा आठ से पाँच, सॉरी छः से आठ तक, कक्षा छः से आठ तक के बच्चों को आठ तक दो सौ एम एल बीस ग्राम मिल्क पाउडर से, बीस ग्राम मिल्क पाउडर से, पाउडर से। ठीक है, इतना हो गया। क्या क्या है? प्रतिदिन सरकारी स्कूल मदरसे हैं या फिर जो सरकारी आ, स्कूल के माध्यम से जो सॉरी सरकार की सहायता से जो स्कूल चल रहे हैं उनमें ये अवेलेबल करवाया जाएगा। कितना? डेढ़ सौ M L first to fifth और सिक्स टू एट्थ दो सौ एम एल। तो इसमें सहायता कौन कर रहा है? आ, यहीं पे लिख लेते हैं, चलो अगला पेज ले लेते हैं। सहायता कौन कर रहा है?
Cooperative dairy federation limited, federation limited की सहायता से सरकार क्या करेगी, क्योंकि मिल्क पाउडर है वो कोई तो अवेलेबल करवाएगा, तो वो कौन करवा रहा है? कोऑपरेटिव डेयरी फेडरेशन लिमिटेड। पहले क्या था, अगर पहले की बात करें, पहले गुरुवार व शुक्र सॉरी मंगलवार व शुक्रवार को उपलब्ध करवाया जाता था, मंगलवार व शुक्रवार को, को, ठीक है। उसमें अपने स्टार मार्क कर लेते हैं। ये कब किया गया है? ये बजट 2023-24, जिनमें बजट की बातें हैं उनको बहुत अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि बजट में से क्वेश्चन आते हैं। बजट 23-24 में इनको प्रतिदिन कर दिया गया है। तो हमने कहाँ तक देख ली, मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना तक अपन ने पढ़ लिया है। इसके आगे अपने पढ़ेंगे कल, बच्चों से संबंधित योजनाओं को नेक्स्ट वीडियो में अपने कंटिन्यू करेंगे। यहाँ तक के लिए धन्यवाद।